Hello friends, welcome to my channel Sia's world. Friends, आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ Faces Canada Glamon perfect blushers का। इसमें टोटल सिक्स शेड्स आते हैं। इसकी M R P five hundred fifty nine rupees है एंड नेट क्वांटिटी फाइव ग्राम है। मेरे पास फ्रेंड्स ये टू शेड्स हैं। इन ब्लशर्स की एम आर पी, इनकी क्वांटिटी एंड इनकी शेल्फ लाइफ इनके पीछे ही मेंशन मिलेगी। एंड ये जो शेड है ये है coral pink zero one and ये है perfectcinnamon ज़ीरो सेवन। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इनके शेड्स देख लेते हैं। तो मेरे हैंड में है इस वक्त coral pink zero one and friends ये एक छोटा सा क्यूट सा ब्लशर है, आप देख सकते हैं। एंड इसे यहाँ से आपको ओपन करना है। इसके साथ कोई भी आपको मिरर नहीं दिया गया। फ्रेंड्स इसे ओपन करने में थोड़ी सी मुझे दिक्कत आती है just because of my nails, इस तरह से। एंड इसका जो लुक है काफ़ी अच्छा है। आपका ये जो ब्लशर है वो अगर आप बंद करके अपने पर्स में भी डाल लेते हैं तो ये खुलने नहीं वाला। एंड आप देख सकते हैं ये कितना प्यारा सा एक pink शेड है। तो चलिए मैं आपको इसका स्वैच करके दिखा देती हूँ। ये एक मैट pink शेड है एंड इसकी जो पिगमेंटेशन है वो काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हैं। तो अब हम देख लेते हैं सेकंड शेड। तो सेकंड शेड है perfectcinnamon zero seven and friends आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर थोड़े थोड़े से ग्लिटर पार्टिकल्स दिए गए हैं। तो ये जो ब्लशर होने वाला है ये थोड़ा सा ग्लिटरी होने वाला है, बट इतना भी ग्लिटरी नहीं होने वाला कि आपकी जो चीक्स हैं वो एकदम से शाइन करने लग जाए। तो चलिए इसका भी स्वाच देख लेते हैं। आप देख सकते हैं इसकी पिगमेंटेशन भी कितनी अच्छी है। एंड फ्रेंड्स ये जो शेड है ये फेयर स्किन टोन पे जाएगा एंड ये जो शेड है ये medium to dark skin tones पे अच्छा लगेगा। बट फ्रेंड्स मैंने दोनों शेड्स ट्राई किए हैं एंड ये दोनों ही शेड्स मेरी स्किन टोन पे काफ़ी अच्छे से गए हैं। तो चलिए अब हम इसे अप्लाई कर लेते हैं।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैं अपनी राइट साइड पर लगा रही हूँ cinnamon ज़ीरो सेवन एंड इसे अप्लाई करने के बाद फ्रेंड्स मेरी जो चीक्स हैं ज़रा सी भी चंकी नहीं लग रही, ऐसा नहीं लग रहा कि मैंने कुछ ग्लिटरी लगा रखा है। और मैं अपनी लेफ़्ट साइड पर लगा रही हूँ coral pink zero one and ये दोनों ही शेड्स काफ़ी प्यारे शेड्स हैं। अगर आप इन्हें बाय करना चाहते हैं तो इस टाइम नायका पर, पर्पल पर, इस पर काफ़ी ऑफर्स लगी हुई हैं, आप इन्हें बाय कर सकते हैं because ये दोनों ही शेड्स काफ़ी प्यारे हैं। एंड आप देख सकते हैं कितना नेचुरल लुक लग रहा है।
इसकी शेल्फ लाइफ थ्री इयर्स दी गई है तो ये आपका काफ़ी देर तक चल जाता है। सो, ये थी फ्रेंड्स मेरी आज की वीडियो आपके लिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए या यूज़फुल लगे तो लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and also press the bell icon button जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। एंड यस फ्रेंड्स, मुझे Facebook एंड Instagram पेज पे भी फॉलो कीजिएगा, मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Thankyou friends, bye bye.